Apurva हिंदी मूवी समीक्षा। Apurva 2023 की भारतीय हिंदी भाषा की survival THRILLER फिल्म है, जो Nikhil Nagesh Bhat द्वारा लिखित और निर्देशित और Murad Khetani द्वारा निर्मित है। इसमें Rajpal Yadav, Abhishek Banerjee और Dhairya Karwa के साथ Tara Sutaria मुख्य भूमिका में हैं। Chambal की पृष्ठभूमि पर आधारित यह कहानी एक साधारण महिला की कहानी है जो असाधारण परिस्थितियों का सामना करती है और जीवित रहने के लिए कुछ भी कर सकती है। फिल्म को 15 नवंबर 2023 को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज किया गया था, जिसे समीक्षकों से मिलीजुली समीक्षा मिली, जिसमें सुतारिया के प्रदर्शन की प्रशंसा की गई। सड़क पर एक कार पर घात लगाकर हमला किया जाता है। जुगनू, सुक्खा, बल्ली और छोटा के चार लोगों के एक गिरोह ने उसके सवारों को गोली मार दी। एक सूचना के आधार पर आभूषण लूटने के बाद वे अगले ट्रक को निशाना बनाने की योजना बनाते हैं। इस बीच Apurva कश्यप अपने मंगेतर सिद्धार्थ सिड को आश्चर्यचकित करने के लिए बस से यात्रा करती है। बस चालक द्वारा जुगनू के वाहन के आगे न झुकने से घातक टकराव होता है। गिरोह ड्राइवर और कंडक्टर को मार देता है और सुक्खा फोन पर सिड के साथ तीखी बहस में उलझ जाता है, जिससे उन्हें Apurva का अपहरण करने के लिए प्रेरित किया जाता है। फ्लैशबैक से Apurva और सिड की प्रेम कहानी का पता चलता है, जो एक अरेंज मैरिज से शुरू हुई थी। गिरोह Apurva को एक परित्यक्त गांव में ले जाता है, जहां छोटा उसे धमकी देता है। संघर्ष में Apurva उसे दूर धकेल देती है, लेकिन जब छोटा एक हिंसक प्रहार का प्रतिकार करता है तो वह बेहोश हो जाती है। ज्योतिषी तारा चंद आता है और गिरोह उसे पकड़ लेता है। जैसे ही गिरोह Apurva के भाग्य पर विचार विमर्श करता है, वह जाग जाती है और तारा के साथ भाग जाती है। गांव में Apurva छोटा से भिड़ती है और उसे मार डालती है। यह मानते हुए कि तारा जिम्मेदार है, गिरोह उसे निशाना बनाता है। पीछा करने के दौरान Apurva कुएं में गिरने से बाल-बाल बची। गिरोह अंततः तारा को मार देता है और Apurva मदद के लिए सिड को बुलाने की असफल कोशिश करती है। जब सिड अंततः जवाब देता है तो Apurva गिरोह के सदस्यों के नामों का खुलासा करती है। पुलिस ने सिड को हस्तक्षेप करने के लिए सुबह तक इंतजार करने की सलाह दी। Apurva की खोज बल्ली द्वारा की जाती है, जो उसे कपड़े उतारने का आदेश देता है।
वह अनुपालन करती है, फिर उस पर हमला करती है और उसे मार डालती है। सुखा और जुगनू बल्ली को ढूंढते हैं, लेकिन APURVA का पीछा करने को प्राथमिकता देते हैं। APURVA ने जुगनू को धोखे से कुएं में गिरा दिया, फिर उसे मार डाला। वह घायल बल्ली को भेजती है और सुखा को अपनी कार से कुचलने का प्रयास करती है। एक दुर्घटना के बाद APURVA और सुखा रेलवे पटरियों के पास एक घातक मुठभेड़ में शामिल हो जाते हैं। APURVA सुखा पर हावी हो जाती है और उन दोनों को पटरियों के विपरीत दिशा में धकेलने के लिए पर्याप्त ताकत हासिल कर लेती है। सुखा ने APURVA से शादी करने की अपनी इच्छा प्रकट की, जिसे उसने मार डाला। थकी हुई APURVA एक रेलवे क्रॉसिंग कैबिन में शरण लेती है और सिड से संपर्क करती है।